हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Apni Pathshala चैनल में। ये वाला वीडियो oracle पे बनाया गया है, बेसिक पार्ट उसका यूज में लिया गया है, बेसिक इंट्रोडक्शन। नेक्स्ट वाला जो वीडियो होगा वो भी अपलोड कर दिया जाएगा। आप लोगों ने चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन भी इनेबल कर लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे हमको एक मोटिवेशन मिलता है नए वीडियोज आपके लिए अपलोड करने का। oracle की स्टार्ट करते हैं। oracle की अगर हम बात करें तो oracle एक डेटाबेस की कैटेगरी में आता है। अच्छा, डेटाबेस की कैटेगरी में अगर आता है तो मेन चीज़ ये कि ये होता क्या है, oracle के पार्ट्स क्या हैं, oracle बना किस तरीके से है। तो oracle की अगर हम बात करें तो oracle में दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट है आपका इंस्टेंस, दूसरा है एक डेटाबेस। अच्छा, इंस्टेंस और डेटाबेस जो दो पार्ट हैं oracle के, oracle क्या है, oracle के अंदर दो पार्ट हैं। Basically they are two main component in Oracle database. दो तरह के कंपोनेंट इसके अंदर जोड़ के और oracle बनाया गया है। oracle की अगर हम बात करें तो पहला इसका वेरिएबल कह लो, कंपोनेंट कह लो, बेसिक पार्ट कह लो या फिर इसेंशियल पार्ट कह लो, वो है इंस्टेंस। इंस्टेंस जो है, इंस्टेंस किस किस चीज़ से मिलके बना हुआ है। इंस्टेंस की अगर हम बात करें तो इंस्टेंस जो है वो मेमोरी स्ट्रक्चर और बैकग्राउंड प्रोसेस, इनका कॉम्बिनेशन है। मतलब क्या, डेटा स्ट्रक्चर के अंदर तो इंस्टेंस क्या होता था, एक सिंगल एक पर्टिकुलर लोकेशन पे आपका कोई अगर डेटा होता था उसको हम बोलते थे इंस्टेंस। यहाँ पे इंस्टेंस जो है वो क्या है, मेमोरी स्ट्रक्चर, मेमोरी स्ट्रक्चर के साथ में बैकग्राउंड में चल रही कुछ प्रोसेस। oracle में ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे बैकग्राउंड प्रोसेस जो है उनका बहुत बड़ा हाथ है oracle के चलने में। बैकग्राउंड प्रोसेस जो है वो काफ़ी सारी है, इसेंशियल है सारी की सारी। अच्छा, ये वाला जो वीडियो है इसमें सारा पार्ट कवर नहीं किया गया है, पहला वाला पार्ट है, सेकंड पार्ट जो होगा वो जल्दी अपलोड किया जाएगा। पहला पार्ट हम लोग देख चुके हैं इंस्टेंस। सेकंड पार्ट की अगर हम बात करें तो सेकंड पार्ट है डेटाबेस। डेटाबेस जो है ये डिस्क रिसोर्सेज है, हम इसको बोल सकते हैं कि ये सिंपल ऑर्डिनरी वाला डेटा है, ऐसा भी बोला जा सकता है, या फिर इसको ऐसे बोल सकते हैं कि जो आपके डिस्क है, जो आपके रिसोर्सेज हैं, जहाँ पे आपका डेटा रखा हुआ है या जहाँ पे आप डेटा स्टोर करना चाहते हैं, वो आपकी कैटेगरी है डेटाबेस की। तो इस चीज़ को समझिएगा कि ये दो पार्ट हैं, एक है इंस्टेंस, दूसरा है डेटाबेस। इन दोनों को मिलके ही आपका oracle बना हुआ है। इंस्टेंस देख लेते हैं, इंस्टेंस होता क्या है। क्वेश्चंस जो होते हैं वो थोड़े अंदर से पूछे जाते हैं डिटेल्स में। अच्छा, बेसिक भी यहाँ से पूछा जा सकता था, इंस्टेंस जो है वो डेटाबेस के अंदर क्या है, या फिर ये से पूछा जा सकता था कि इंस्टेंस जो है वो किस किस पार्ट से मिलकर बना हुआ है। तो एक तो मेमोरी स्ट्रक्चर हुआ आपका, एक डेटा, एक बैकग्राउंड प्रोसेस हुए, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता था वहाँ पे। इंस्टेंस की अगर हम बात करें तो इंस्टेंस जो है आपका database file themselves are useless without memory structure and processor. अच्छा, डेटाबेस फाइल्स की अगर हम बात करें, हम सिर्फ ये बोल दें कि मेरे पास में डेटाबेस की कुछ फाइल्स है, मेरे पास में एक डेटाबेस है, तो मैं अगर ये बोलूँ तो वो डेटाबेस मेरे लिए कब तक यूजलेस होगा, जब तक मेरे पास कोई मेमोरी स्ट्रक्चर नहीं होगा या फिर कोई प्रोसेस नहीं होंगी जो उस डेटाबेस के साथ वर्क करें। इस चीज़ को ऐसे समझिएगा कि मेरे पास में एक डेटाबेस है, या फिर ये मान के चलें, सिंपल सा एग्जांपल लेके चलें कि मेरे पास में एक रजिस्टर है। उस रजिस्टर के अंदर काफ़ी सारी डिटेल्स मैंने एंटर की हुई है, काफ़ी सारे लोगों की डिटेल्स मैंने उसमें लिखी हुई है, या फिर ऐसे समझ लें कि स्टूडेंट्स की डिटेल्स मैंने उसमें लिखी हुई है। उसके अंदर उस रजिस्टर का कोई स्ट्रक्चर नहीं है, जो डिटेल्स उसके अंदर रखी हुई है वो डिटेल्स बस ऐसे ही डाली हुई है कैसे भी करके, ना ही उसके अंदर से उन डिटेल्स को बाहर निकालने का कोई सा भी प्रोसीजर है, ना ही कोई प्रोसेस है हमारे पास, ना ही किसी तरीके से उन डिटेल्स को रीड किया जा सकता है। अब हम ये तो बोल दें कि डेटाबेस तो मेरे पास में है, जो बात सही है। अच्छा, इस बात को अगर देखा जाए कि क्लियर यहाँ पे बोला जाए कि वो रजिस्टर एक डेटाबेस है, तो ये वाला पॉइंट तो सही है, लेकिन क्या हम उसको यूज में ले सकते हैं? यूज में लिया जा सकता है, लेकिन कॉम्प्लेक्शंस काफ़ी ज़्यादा होंगे। तो डेटाबेस फाइल कब तक हमारे लिए काम की नहीं है, जब तक उसका कोई बेसिक मेमोरी स्ट्रक्चर ना हो और एक सिंगल प्रोसेस या काफ़ी सारी प्रोसेसेस उससे कनेक्टेड ना हो। नेक्स्ट चीज़ अगर हम देखें, Oracle define the term instance as the memory structure. मतलब क्या है कि यहाँ पे इंस्टेंस जो है उसका बेसिक आप मीन ये निकाल सकते हैं कि ये क्या है, ये है memory structure and the background processes use to access data from a database. इसको ऐसे समझिएगा कि एक डेटाबेस है आपके पास में, तो इंस्टेंस का काम क्या है, एक मेमोरी स्ट्रक्चर है कि डेटा इसके अंदर किस तरीके से स्टोर किया गया होगा। दूसरी चीज़ क्या कि यहाँ पे चल रही कुछ बैकग्राउंड प्रोसेस है जो डेटा को यहाँ से रिट्रीव करने का, डेटा को रीड करने का, डेटा को अपडेट करने का काम करती है, जो हमेशा रनिंग में रहती है। अच्छा, हमेशा रनिंग में रहेगी मतलब क्या है कि ये आपका डेटाबेस जो है ये हमेशा एक्सेसिबल होगा, इसको हमेशा एक्सेस किया जा सकता है। यहाँ तक का पार्ट समझ आया होगा। मेमोरी स्ट्रक्चर जो है एंड बैकग्राउंड प्रोसेस, ये दोनों मिलके आपका इंस्टेंस क्रिएट करती है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंस्टेंस जो है वो किन किन पार्ट से मिलके बना हुआ है, या बेसिक पार्ट क्या है इंस्टेंस के, या फिर एक इंस्टेंस के लिए जो इसेंशियल पार्ट्स हैं किन पार्ट से मिलके बना हुआ है, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मेमोरी स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो मेमोरी स्ट्रक्चर जो है इसके वापस से फर्दर पार्ट है। अच्छा, oracle के लिए एक बेसिक ये चीज़ समझ लीजिएगा कि oracle जो है ये काफ़ी सारे प्रोसेस का, काफ़ी सारे एलिमेंट्स का एक कॉम्बिनेशन है, काफ़ी सारी प्रोसेस है जो कंबाइन होकर वर्क करती है, काफ़ी सारे एलिमेंट्स है, काफ़ी सारी एंटिटीज़ है जिनके अलग-अलग सेपरेट वर्क है। अच्छा, सेपरेट वर्क इसलिए है कि ज़्यादा बर्डन किसी एक सिंगल प्रोसेस पे या एक एंटिटी पे ना पड़े। तो मेमोरी स्ट्रक्चर जो है ये इसके साथ में काफ़ी सारे वैल्यूज़ को या एंटिटीज़ को रखता है। अगर हम देखें तो यहाँ पे सिस्टम ग्लोबल एरिया, SGA जिसको बोला जाता है सिस्टम ग्लोबल एरिया, नेक्स्ट है आपका PGA program global area, next है आपके ऑप्शनल एरिया। ऑप्शनल एरिया जो है इसमें software area code generally use में ले लिया जाता है। तो तीन चीज़ें हैं, ये चीज़ अच्छे से देख लीजिएगा, system global area, program global area and optional area, जिसके लिए सॉफ्टवेयर एरिया कोड यूज में लिया जाता है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मेमोरी स्ट्रक्चर जो है वो किन किन पार्ट से मिलकर बना होता है oracle में। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि सिस्टम, सिस्टम ग्लोबल एरिया है, SGA program global area है और एक ऑप्शनल एरिया है जिसको सॉफ्टवेयर एरिया कोड कहा जाता है।
मैंडेटरी बैकग्राउंड प्रोसेस क्या क्या होंगे? दो ही चीज़ें तो हमने बोली कि ये दो चीज़ों का पार्ट है, कौन कौन से? एक तो जो बैकग्राउंड प्रोसेस है वो चाहिए ही चाहिए और एक मेमोरी स्ट्रक्चर इसको चाहिए। अच्छा, बैकग्राउंड प्रोसेस की अगर हम बात करें तो बैकग्राउंड प्रोसेस जो रनिंग में रहती है वो एक बार देख लेते हैं, बाद में इनको अच्छे से डिस्कस कर लेंगे। पहली जो प्रोसेस है वो है डेटाबेस राइटर। डेटाबेस राइटर का काम क्या है कि डेटा के अंदर, मतलब जो आपका डेटाबेस है उसके अंदर जो भी ऑपरेशंस होने हैं, रीड राइट वगैरह का या फिर डेटाबेस अपडेट वगैरह होने का या डेटा रिट्रीव होने का, ये सारा डेटाबेस राइटर करेगा। डेटाबेस को क्रिएट करने का काम भी डेटाबेस राइटर करेगा। लॉग राइटर जो इवेंट हो रहे होंगे उन चीज़ के लिए, चेक पॉइंट जो भी प्रॉब्लम्स वगैरह आती है या फिर जो भी इवेंट अकर होते हैं उन चीज़ के लिए, सिस्टम मॉनिटर जो अभी करंट वर्किंग चल रहा होगा सिस्टम का उस चीज़ के लिए, प्रोसेस मॉनिटर की अगर हम बात करें तो प्रोसेस मॉनिटर बताता है अभी जो रनिंग में प्रोसेस होंगी। And another optional background processes are, ये जो है ये दो बैकग्राउंड की जो प्रोसेस है ये ऑप्शनल होती है। ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। एक आप, आपका है आर्चीवर, एक है रिकवरर। ये जो दोनों प्रोसेस है ये बैकग्राउंड प्रोसेस है और कौन सी है, ऑप्शनल है। तो इस चीज़ को देख लीजिएगा, ये वाला पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आर्चीवर और रिकवरर ये दोनों के दोनों बैकग्राउंड प्रोसेस की कैटेगरी में ही आते हैं, लेकिन कौन से हैं, ऑप्शनल है। इसेंशियल कौन कौन सी है आपकी, डेटाबेस राइटर हुआ, लॉग राइटर हुआ, चेक पॉइंट हुआ, सिस्टम मॉनिटर हुआ, प्रोसेस मॉनिटर हुआ, ये सारी की सारी है आपकी इसेंशियल। यहाँ तक समझ आया होगा। इंस्टेंस की अगर हम बात करें तो इसका आर्किटेक्चर एक बार देख लेते हैं कि इसके अंदर होता क्या क्या है। एस जी ए जो अभी हमने जस्ट देखा था, एस जी ए और पी जी ए दो पार्ट थे आपके, तो दोनों जो पार्ट है इन पार्ट की अगर हम बात करें तो एस जी ए जो है ये वापस से फर्दर डिवाइडेड है। इसके अंदर बफर कोड होता है, रेडो लॉग बफर होता है, redo log buffer, large pool होता है, जावा पूल होता है, शेयर्ड पूल होता है जो दो पार्ट में डिवाइडेड है, library cache and dictionary cache. अच्छा, ये वाला जो पार्ट है इसको हम डिस्कस कर रहे हैं अभी, ये वाला जो बाकी का पार्ट होगा इसको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। ये वाली बैकग्राउंड प्रोसेस है जो रनिंग में रहती है। बैकग्राउंड प्रोसेस में कौन-कौन सी हमने देखी थी, डेटाबेस के लिए data writer, log writer, check point था, दो प्रोसेस और थी जो हमने अभी जस्ट देखी थी। उसके अलावा यहाँ पे आर्चीवरर और रिकवर, रिकवरर जो थी, ये दोनों कौन सी थी, ये दोनों थी आपकी ऑप्शनल, ये, ये बाकी की कौन सी थी, इसेंशियल। तो ये जो इंस्टेंस का एक आर्किटेक्चर है, इस आर्किटेक्चर को एक बार डिस्कस कर लेते हैं, क्या-क्या पार्ट होते हैं इंस्टेंस के अंदर, इंस्टेंस वर्क कैसे करता है, कौन से पार्ट का क्या वर्क है। तो सबसे पहले देखते हैं system global area. System global area की अगर हम बात करें तो S G is the primary memory structure. Memory structure तो है, एस जी ए जो है ये प्राइमरी मेमोरी स्ट्रक्चर है। When Oracle D B A talk about memory, मतलब ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि oracle का डी बी ए, अगर डी बी ए कौन होगा, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर। अगर वो मेमोरी की बात करते हैं किसी भी समय, अगर वो मेमोरी की बात करते हैं तो उनका मतलब हमेशा किससे होता है, एस जी ए से, सिस्टम ग्लोबल एरिया से। This area is broken into few parts. अच्छा देखो इसमें है क्या, इसमें हियरार्चिकल मैनर में पूरा का पूरा है। Oracle Database जो है, जैसे सिंगल oracle था वो दो पार्ट में डिवाइड हुआ, इंस्टेंस पहला पार्ट इंस्टेंस था, इंस्टेंस जो है फिर उसके वापस से फर्दर पार्ट हुए। इंस्टेंस के अंदर जो सिस्टम ग्लोबल एरिया है इसके वापस से पार्ट हैं। इसके पार्ट्स की अगर हम बात करें तो बफर कैशे है, शेयर्ड पूल है, रीडू लॉग बफर है, लार्ज पूल है एंड जावा पूल है। ये जो है ये इसकी बेसिक एंटिटीज बोल सकते हैं या बेसिक पार्ट हम लोग इसके बोल सकते हैं। बफर कैसे इसमें सबसे पहले देख लेते हैं बफर कैशे। बफर कैशे की अगर हम बात करें, buffer cache is used to store the copies of data block that retrieve from data files. Buffer cache का मतलब क्या है, ये किस चीज़ के लिए यूज में लिया जाता है? Use to store the copies of data block. Data block की जो कॉपीज होगी जो कहाँ से रिट्रीव की जाती है, हमेशा डेटा फाइल्स के अंदर से। मतलब यहाँ पे क्या स्टोर होगा, यहाँ पे डेटा ब्लॉक स्टोर होंगे कहाँ से, डेटा फाइल से। That is when user retrieve data from database the data will be stored in buffer cache. मतलब क्या है कि जब भी डेटाबेस से यूजर किसी भी डेटा को रिट्रीव करेगा तो वो डेटा कहाँ जाके स्टोर होगा आपका, बफर कैश मेमोरी में। Its size can be manipulated, मतलब इसकी साइज जो है ये वेरी करती है। अच्छा नॉर्मल सी बात है, हमको ये थोड़ा ना पता है कि, कि जब यूजर होगा वो किस टाइम किस डेटाबेस से कितना डेटा एक्सेस करेगा, तो इसकी जो साइज है वो साइज कम ज़्यादा की जा सकती है। ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है कि इसके लिए पैरामीटर कौन सा यूज में लिया जाता है, तो इसका जो पैरामीटर है वो है D B underscore cache underscore size, D B cache size इसको बोला जा सकता है। डी बी कैश साइज इसका पैरामीटर है। अच्छा, ये जो पैरामीटर है ये किसके अंदर, यानी कि जो मैनिपुलेशन का काम होगा, जो डेटा एंट्री वगैरह के लिए इसकी साइज वगैरह मैनेज की जाएगी वो की किस तरीके से जानी है, या फिर ये जो साइज अपडेट की जाएगी वो अपडेट कहाँ पे की जानी है, तो ये अपडेट हमेशा की जाती है I N I T dot O R A, initialization dot Oracle file इसको बोला जा सकता है। इस फाइल के अंदर सारे के सारे पैरामीटर्स सेट किए जाते हैं। तो बफर कैशे का काम क्या है, बफर कैशे जो है वो उस वाली फाइल को जो यूजर ने अभी डेटाबेस से रिट्रीव की है उस फाइल को अपने अंदर स्टोर करके रखता है और इसकी जो साइज है वो वेरी कर सकती है। साइज जो होगी वो किससे सेट की जाएगी, डीबी कैश साइज से। यहाँ तक का पार्ट समझ आया होगा। नेक्स्ट वाला पार्ट देखते हैं। ने-, नेक्स्ट है आपका शेयर्ड पूल। शेयर्ड पूल जो है ये वापस से दो स्मॉल पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, एक है लाइब्रेरी कैसे और दूसरा है डिक्शनरी कैसे। यहाँ ध्यान रखिएगा कि एक एक पार्ट जो है वो काफ़ी सारे सब पार्ट में डिवाइडेड है। डिवाइडेड किया क्यों गया है, ताकि जो सिंगल आपका एक पार्ट है या एक प्रोसेस उस पर ज़्यादा बर्डन ना पड़े, जो बर्डन था उसको डिवाइड कर दिया गया। तो इसके दो पार्ट हैं, एक लाइब्रेरी कैसे है, एक डिक्शनरी कैसे है। लाइब्रेरी कैसे जो है ये स्टोर करता है इन्फॉर्मेशन कौन सी वाली, जो एसक्यूएल या फिर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एसक्यूएल के स्टेटमेंट है, मतलब उन प्रोसेस को या उन इन्फॉर्मेशन को ये स्टोर करता है जो कॉमनली अभी यूज में ली जा रही है जनरली, किस चीज़ के लिए, एसक्यूएल के लिए या फिर पीएल एसक्यूएल स्टेटमेंट्स के लिए।
And is managed by. अच्छा, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि कौन सी एल्गोरिथम के थ्रू ये काम हो रहा होगा। नॉर्मल सी बात है कि अगर शेयर्ड पूल का पार्ट जो लाइब्रेरी कैशे है, लाइब्रेरी कैशे अगर वो काम कर रहा है तो किस तरीके से कर रहा होगा, उसके लिए कोई एल्गोरिथम लगी हुई होगी। अच्छा, एल्गोरिथम की अगर हम बात करें तो एल्गोरिथम काम क्या करती है? एल्गोरिथम मैनेज करने का काम करती है। क्या मैनेज करने का काम करती है? SQL and PL SQL statements जो अभी रनिंग में है उनको मैनेज करने का काम करती है। अच्छा, मैनेज करती है तो कौन सी एल्गोरिथम यूज में ली जाती है? वो है आपकी L R U, least recently used algorithm. तो ये एल्गोरिथम यूज में ली जाती है। It is also enable the sharing those statements among users. अच्छा देखो, यहाँ तक तो क्या हुआ कि एल आर यू जो है वो यूज में ली गई एल्गोरिथम किस चीज़ के लिए? इन इन स्टेटमेंट्स को स्टोर करने के लिए, इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए। अच्छा, ये जो स्टेटमेंट है, इन स्टेटमेंट को यूजर के लिए इनेबल करने का काम भी क्या करती है आपकी लाइब्रेरी कैशे। तो यहाँ तक का पार्ट समझ आया होगा। लाइब्रेरी कैशे का मेन काम क्या है कि ये उन स्टेटमेंट को एसक्यूएल और पीएल एसक्यूएल जो है उनके स्टेटमेंट्स को स्टोर करने का काम करती है, उनको इनेबल करने का काम करती है। किस चीज़ के लिए करती है? यूजर्स के लिए, ताकि यूजर्स उसको यूज में ले पाएँ। और एल्गोरिथम कौन सी यहाँ पे यूज में ली जाती है? वो है least recently use. Next part अगर यहाँ पे देखें तो नेक्स्ट आता है डिक्शनरी कैशे। डिक्शनरी कैशे जो है, अच्छा यहाँ पे जो कैशे है इसको कैश भी कहा जा सकता है। इसका प्रोनाउंसिएशन जो होता है वो तो कैश ही होता है। कैश मेमोरी जो है उसका कॉन्सेप्ट भी हम देख लेंगे। अच्छा, डिक्शनरी कैशे की अगर बात करें तो डिक्शनरी कैशे क्या करता है? स्टोर इंफॉर्मेशन अबाउट ऑब्जेक्ट, मतलब ये ऑब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन या फिर उनकी डेफिनेशन को स्टोर करने का काम करेगा। अच्छा, ये कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं? ये जो ऑब्जेक्ट हैं, ये कॉलम आपका एक जो है टेबल के अंदर जो कॉलम होती है वो आपका ऑब्जेक्ट हो सकता है। टेबल खुद की डेफिनेशन एक ऑब्जेक्ट हो सकती है। इंडेक्स की डेफिनेशन, यूजर्स की डेफिनेशन, उनके जो प्रिविलेजेज उनको मिले हुए हैं उनकी डेफिनेशन। तो इसका काम क्या है कि ये ऑब्जेक्ट डेफिनेशंस जो होंगी, ऑब्जेक्ट की डिटेल जो होंगी, उनको स्टोर करने का काम करेगा। किसकी? डेटाबेस की फाइल्स की। तो वो फाइल्स क्या क्या हो सकती है? कॉमन नेम, कॉलम नेम हो सकता है, टेबल, इंडेक्स, यूजर और यूजर्स के प्रिविलेजेज। अच्छा, नेक्स्ट बात अगर करें कि शेयर्ड पूल जो साइज है उसको सेट कैसे किया जा सकता है। जैसे बफर की हम साइज मैनेज कर रहे थे, वैसे सेम यहाँ पे भी शेयर्ड पूल जो है उसकी साइज को शेयर्ड पूल साइज से मैनेज किया जा सकता है। पैरामीटर यहाँ भी सेम वही होगा, init dot O R A. अच्छा, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन से पैरामीटर के अंदर साइजेस को या वेरिएबल्स को सेट किया जाता है, तो कौन सा होगा आपका? Init dot O R A. Next अगर देखें तो नेक्स्ट है आपका redo log buffer. Redo log buffer की अगर बात करें, each D M L statement, D M L क्या है आपका? Data manipulation language, data manipulation language.
ये आप लोगों ने पढ़ रखा होगा इसके बारे में, डेटाबेस के अंदर रहती है ये डीएमएल। डीएमएल स्टेटमेंट जो है आपके सेलेक्ट, इंसर्ट, अपडेट, डिलीट, ये एग्जीक्यूट करता है और इनकी एंट्री कहाँ से जनरेट करता है, रिडू एंट्री। अच्छा, इसको ऐसे समझ लीजिएगा कि इसका काम क्या है कि ये executed by user will generate the redo entry. मतलब ये जो स्टेटमेंट्स हैं ये यूजर जब इनको एग्जीक्यूट करेगा तो ये एक रीडो एंट्री जनरेट करता है। अच्छा, रीडो एंट्री क्या होती है ये समझ लेते हैं। Redo entry is an information about all data changes made by user. इसको समझिएगा कि डीएमएल के जितने भी स्टेटमेंट्स हैं, जितने भी यहाँ पे वैल्यूज बोल लीजिए या फिर डीएमएल स्टेटमेंट्स जो हैं, इनको जब भी रन किया जाएगा तो नॉर्मल सी बात है कि डेटा में चेंजेस के लिए ही तो इसको यूज में लिया जाएगा। जैसे मान लीजिए अपडेट यूज में लिया यूजर ने, अपडेट का मतलब पुरानी वैल्यू को रिप्लेस किया होगा किसी नई वैल्यू से। तो रेडो एंट्री जो है ये पूरा का पूरा ट्रैक रखती है कि यूजर ने कहाँ पे क्या चेंजेज किए थे। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस पे क्वेश्चन सिंपल सा पूछा जा सकता है कि डेटाबेस के अंदर, oracle के अंदर जो डेटाबेस होता है उस डेटाबेस के अंदर जितने भी चेंजेज होते हैं उनकी डिटेल्स कौन रखता है, उनकी डिटेल कौन रखता है, redo entry. That redo entry is stored in redo log buffer. दूसरा क्वेश्चन यहाँ से बनता है, रेडो एंट्री की जो डिटेल्स हैं वो कहाँ पे स्टोर की जाती है, तो वो है आपका redo log buffer. Before it is written into the redo log files. तीसरा क्वेश्चन, स्टोर कहाँ पे की जाती है बेसिकली तो रेडो, रेड, रेडो लॉग फाइल्स में। उसके पहले कहाँ पे स्टोर होती है, रेडो लॉग बफर में। एंट्री कौन सी होती है, रेडो एंट्री। रेडो एंट्री का काम क्या होता है कि यूजर ने जो भी चेंजेज किए हैं डेटाबेस के अंदर, जो भी ऑपरेशन परफॉर्म किए थे उन सबकी एंट्री रखना, एक उनका ट्रैक रखना। To manipulate the size of redo log buffer you can use log buffer parameter. Parameters इसमें सबसे ज़्यादा पूछे, पूछे जाते हैं, तो पैरामीटर्स देख लीजिएगा, कोशिश कीजिएगा कि सबके पैरामीटर आपको याद रह जाए। और ये हमेशा याद रखिएगा कि हमेशा जो पैरामीटर की जो डेफिनेशन है वो init dot O R A में हमेशा रखी जाती है, इनिशियलाइजेशन ऑफ oracle फाइल, ये पैरामीटर है आपका oracle का। नेक्स्ट अगर देखें तो नेक्स्ट है आपका लार्ज पूल। लार्ज पूल जो है ये एक ऑप्शनल एरिया है, किसका, एस जी ए का। एस जी ए जो था ये उसका एक ऑप्शनल एरिया है। It is use to relieve the burden places of the shared pool. Shared pool जो हमने पढ़ा था उसका बर्डन कम करने के लिए लार्ज पूल यूज में लिया जाता है। अच्छा, यहाँ पे अगर हम देखें it also use for input output processes. Input output की जितनी भी प्रोसेसेस होंगी वो सारी की सारी इनपुट आउटपुट प्रोसेस कौन हैंडल करेगा, लार्ज पूल। शेयर्ड पूल जो था उसका काम पूरा अलग था, उसके पार्ट अलग थे, लेकिन अगर मान लीजिए उस पर ज़्यादा बर्डन पड़ने लगता है तो काम कौन स्टार्ट कर देगा, लार्ज पूल। काम मतलब डिवाइडेड हो चुका है। लार्ज पूल बेसिकली कौन से ऑपरेशंस देखता है, आपके इनपुट आउटपुट प्रोसेस जो होंगे उनको सबको ये हैंडल करेगा।
लार्ज पूल की जो साइज है वो लार्ज पूल साइज पैरामीटर है इसका, जिसके थ्रू सेट की जा सकती है, मैनिपुलेट की जा सकती है। किसके अंदर की जाएगी? Init dot O R A initialization file में। अच्छा, जितनी भी फाइल्स हैं ये चीज़ अच्छे से देख लीजिएगा। ये मैं बार बार बोल रहा हूँ कि init dot O R A जो है ये इनिशियलाइजेशन फाइल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनिशियलाइजेशन डॉट oracle इसको बोल सकते हैं। सारी की सारी जो भी डेटाज की वैल्यू होगी, जो भी पैरामीटर्स की वैल्यू सेट की जाएगी, वो हमेशा इसी के अंदर की जानी है। नेक्स्ट है आपका जावा पूल। जावा पूल जो है ये पार्सिंग के लिए यूज में लिया जाता है। जावा कमांड जितनी भी होगी उन जावा कमांड की पार्सिंग के लिए यूज में लिया जाता है। अच्छा, जावा कमांड्स जो रनिंग में होगी उन जावा कमांड्स को रन करना, उनको एग्जीक्यूट करना, वो सारा काम किसका होगा? जावा पूल का होगा। यहाँ भी सेम केस है। जावा पूल की जो साइज है उसको वापस से सेट किया जा सकता है, मैनिपुलेट किया जा सकता है। उसके लिए जो पैरामीटर है आपके पास में वो है जावा पूल साइज। अच्छा, ये याद करना काफ़ी ईजी है, आपको करना कुछ नहीं है। जो भी है पैरामीटर वह नाम रहता है और अंडरस्कोर के बाद में साइज लिखा रहता है खाली। अपडेट कहाँ की जानी है? वही सेम इनिट डॉट ओरा में। नेक्स्ट देखिए program global area. Program global area जो है इस चीज़ को समझ लीजिएगा। All the result of SQL statement parsing is stored in library cache. ये चीज़ अभी जस्ट हमने देखी थी कि लाइब्रेरी कैशे के अंदर क्या होता है, एसक्यूएल स्टेटमेंट्स जो होता है वो सारे के सारे स्टोर कहाँ किए जाते हैं, उनके रिजल्ट्स वगैरह, उन स्टेटमेंट्स को कहाँ स्टोर किया जाता है, लाइब्रेरी कैशे में। But the value of binding variable will be stored in PGA. ये चीज़ देख लीजिएगा कि जो एलिमेंट्स थे, जो एसक्यूएल स्टेटमेंट थे, वो कहाँ पे हैं आपके लाइब्रेरी कैशे में। लेकिन जो वैल्यू है बाइंडिंग वेरिएबल्स की, मतलब जो वेरिएबल्स यूज किए जा रहे होंगे वो है कहाँ पे भी, वो है आपके प्रोग्राम ग्लोबल एरिया में। इसके पीछे रीजन क्या, because it's must be private और not be shared among users. मतलब जो वेरिएबल्स है, जो बाइंडिंग वेरिएबल्स जिनको यूजर अभी यूज में ले रहा होगा, वो वो वाले वेरिएबल्स है जिनको सेपरेट रखना है, जिनको प्राइवेट रखना है, जिनको दूसरे यूजर्स यूज में ना ले पाएँ। The PGA is also used for sort area. Data वगैरह जो है या स्टेटमेंट्स वगैरह जो है उनको अगर सॉर्टिंग की अगर हम बात करें तो उसके लिए भी पीजीए आपका यूज में लिया जाता है। नेक्स्ट देखें software area code. Software area code जो है, सॉफ्टवेयर एरिया कोड जो ये क्या करेगा, is a location in memory where the Oracle application software resides. मतलब जहाँ पे आपका oracle एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर काम कर रहा होगा, जहाँ पे इसको स्टोर किया हुआ होगा, वो वाली वैल्यू क्या होगी आपकी, सॉफ्टवेयर एरिया कोड। मतलब वो वाला पार्ट किस नाम से जाना जाएगा, सॉफ्टवेयर एरिया कोड के नाम से। तो यहाँ तक समझ आया होगा, इनमें कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होना है, किसी भी पार्ट में कोई कंफ्यूज, कंफ्यूजन नहीं रखना है। सारे पार्ट जो हैं एक या दो बार आप इस वीडियो को देखेंगे अच्छे से समझ में आ जाएगा। काफ़ी लोगों के लिए ये बिल्कुल नया होगा। oracle जो है ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट इसमें ज़्यादा है, वर्किंग जब करते हैं तो प्रैक्टिकल पार्ट आ जाता है, लेकिन स्टार्टिंग में अगर आप बेसिक जानना चाहेंगे तो काफ़ी सारी थ्योरेटिकल चीज़ें हैं जो सीखनी पड़ती है।
नेक्स्ट जो है आपका वो है oracle प्रोसेसेस। oracle प्रोसेसेस जो है there are two category of process that run on Oracle database. एक है आपकी यूजर प्रोसेस, एक है आपकी सिस्टम प्रोसेस। अच्छा, ये जो प्रोसेस है ये प्रोसेस नेक्स्ट वाले वीडियो में कवर की जाएगी। ये वाला वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा वरना। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमको ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन भी इनेबल कर लीजिएगा। आज जो वीडियोज़ हैं वो आज अपलोड कर दिए जाएंगे। oracle का पार्ट टू भी कोशिश की जाएगी आज अपलोड कर दिया जाए। Thank you.